एक समाचार रिपोर्ट में Sheikh Hasina के हवाले से दावा किया गया कि उन्होंने अमेरिका को सेंट मार्टिन द्वीप नहीं दिया, इसलिए उन्हें सत्ता से बाहर कर दिया गया। हालांकि इस दावे की सत्यता प्रमाणित नहीं हुई है, लेकिन यह तो बताया ही जाता है कि सेंट मार्टिन द्वीप पर अमेरिका की नज़र पहले से है। हम आपसे यह जानना चाहते हैं कि सेंट मार्टिन द्वीप का अमेरिका के लिए क्या रणनीतिक महत्व है?
नीरज जी देखिए, सेंट मार्टिन की जो आप बात कर रहे हैं, न्यूज़ में तो अभी ज़्यादा आया है, बहुत पहले इतना ज़्यादा नहीं था ये।
जी। जी। जी।
लेकिन सेंट मार्टिन 1971 में जब बांग्लादेश आज़ाद हुआ तभी से इसकी इम्पोर्टेंस रही है।
जी।
और इम्पोर्टेंस इस वजह से नहीं जो अभी हम देख रहे हैं, जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये इम्पोर्टेंस थी इस द्वीप का क्योंकि जो बाउंड्री थी म्यांमार की, म्यांमार और बांग्लादेश की, उसकी जो बाउंड्री थी उस डिस्प्यूट में इसका नाम था सेंट मार्टिन का। और सेंट मार्टिन देखिए बेसिकली ये कोक्स बाजार जो मेन है बंदरगाह या इनका बांग्लादेश का, वहाँ से तकरीबन करीब बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, नज़दीक है उसके साथ। और टोटल एरिया इसका तीन स्क्वायर किलोमीटर है बस, और करीब सैंतीस से अड़तीस सौ की टोटल पॉपुलेशन है वहाँ की। लेकिन यहाँ पर जो है मुख्य चीज़ें हैं, है कृषि का ही, चावल होता है, कोकोनट है, वहाँ पर दालचीनी होता है, और एक इसका एक नाम दालचीनी के ऊपर भी है, कुछ नाम है इस द्वीप का वहाँ पर, उसकी महत्ता उसकी वहाँ पर है।
जी।
और फिशरीज, नॉर्मल फिशिंग है, तो ये बेसिकली होती हैं।
जी।
और ये सब चीज़ें काफ़ी कुछ तो म्यांमार में ही एक्सपोर्ट होती हैं, लेकिन इनके बीच में ये विवाद रहा था। हालांकि 1974 में दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था कि ये द्वीप <clears throat> इनके साथ रहेगा बांग्लादेश के, लेकिन फिर भी ये चलता रहा वहाँ पर। दो हज़ार बारह में जा कर के जो international conference on law of seas है, समुद्र के ऊपर जो इंटरनेशनल कानूनों की जो ये कॉन्फ्रेंस है, उन्होंने जा कर के बोला कि ये, उन्होंने कंफर्म किया कि इसकी सॉवरेनिटी जो है बांग्लादेश के साथ है। तो ये बीच में इनके रहता रहा है। और अभी भी देखिए वहाँ पर जो बाउंड्री है इनकी म्यांमार की और बांग्लादेश की, वहाँ पर आप जानते ही हैं कि प्रॉब्लम काफ़ी रही है। रोहिंग्याज की सबसे बड़ी ज़्यादा प्रॉब्लम थी और जब बांग्ला वहाँ म्यांमार से रोहिंग्या भाग करके आए, उन्होंने खदेड़ा गया वहाँ से, तो मैक्सिमम तो आकर के कोक्स बाजार के पास ही एक रिफ्यूजी कैंप पे रह रहे हैं और कहा तो यह जाता है कि दुनिया का सबसे बड़ा रिफ्यूजी कैंप है।
जी।
तो ये चीज़ वहाँ की इन जनरल मैंने कहा कि जो वहाँ चल रहा था, लेकिन उसके बाद देखिए ऐसा नहीं था कि आ, कुछ वहाँ पर चीज़ें जो आप कह रहे थे, जो बात कह रहे थे कि Sheikh Hasina ने कहा है, ये क्यों है? कहा तो है, कहा क्या है जो आप कह रहे थे कि उन्होंने कहा कि अमेरिका ने उनसे तीन द्वीप मांगे थे जिस पर कि अमेरिका मिलिट्री बेस बनाना चाहता था। ये चीज़ काफ़ी पहले से है और आ, आ, मैं अमेरिका ही नहीं, देखिए इंटरेस्ट तो वहाँ पर अमेरिका का भी है, चीन का भी है और भारत का भी है वहाँ पर।
जी।
इससे पहले कि हम ये देखें कि उसमें आ, क्या इंटरेस्ट है इनका, एक थोड़ा हम स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस देखते हैं कि क्या है सेंट मार्टिन की। देखिए Saint Martin <clears throat> Strait of Malacca <clears throat> बहुत फेमस है, हम सब जानते हैं।
जी।
और स्ट्रेट ऑफ मलक्का ऐसा है जहां पर तकरीबन 80% ट्रेड वहां से गुजरता है। बहुत इंपॉर्टेंट इलाका है। वहां से काफ़ी गतिविधियां खास करके चीन की वहां पर देखी जा सकती हैं, ऑब्जर्व की जा सकती हैं।
जी।
और वैसे चीन भी बाकियों की कर सकता है और आपको पता है कि हमारी भी एक नेवल प्रेजेंस उस इलाके में है, स्ट्रेट ऑफ मलक्का में। और हालांकि म्यांमार, चीन प्रेशर डालता रहा है म्यांमार पर कि वो ऑब्जेक्ट करे इसके लिए। तो दूसरी चीज़ जो वहाँ पर है, ये पूरे बे ऑफ बे ऑफ बंगाल को अगर देखा जाए तो ये समझिए ऊपर तो नहीं है हाइट पर, बट वो ओवरलुक करता है, मतलब वहाँ से आप ऑब्जर्व कर सकते हैं, डोमिनेट कर सकते हैं, डोमिनेट बाय ऑब्जर्वेशन।
जी।
तो वो वो चीज़ हर जगह से नहीं है पॉसिबल।
जी।
तो ये एक एक और इम्पोर्टेंस है जो <clears throat> ये आइलैंड है वहाँ पर। मेरीटाइम रिसोर्सेज की हमने बात की कि ये मेरीटाइम रिसोर्सेज तो काफ़ी हैं वहाँ पर, फिश कहिए, ऑयल कहिए, कोरल द्वीप है वो, <clears throat> तो ये सब चीज़ें ऑलरेडी वहाँ हैं। और वहाँ पर राइस और जो बाकी कल्टीवेशन होता है, कोकोनट कहिए और दालचीनी वगैरह, वो तो है ही है एज it is. तो ये सब, इसके अलावा बहुत बड़ा टूरिस्ट डेस्टिनेशन है वहाँ के लिए कि जिस हिसाब से वो है।
जी।
अब अगर हम बात करें, अगर हम अलग-अलग बात करें, अमेरिका का इंटरेस्ट देखिए कि अमेरिका हर हालत में चाहता है कि वहाँ पर चीन ऑलरेडी अपने इंटरेस्ट रखा हुआ है, तो अमेरिका चाहता है कि वहाँ पर कोई बेस मिले और जिससे वो डोमिनेट कर सके पूरे इलाके को।
जी।
और देखिए अमेरिका का अगर हम बात कर रहे हैं कि अमेरिका वहाँ डोमिनेट करना चाहता है, तो एक प्रश्न चिन्ह भी खड़ा होता है कि अमेरिका अकेले क्यों डोमिनेट करना चाहता है?
जी।
अगर इंडो पैसिफिक में वो भारत को साथ लेके चलना चाहता है, Indian Ocean में भारत के साथ चाहता है, तो यहाँ पर वो अकेले क्यों डोमिनेट करना चाहता है?
जी। जी। जी।
भारत के साथ ही क्यों नहीं करना चाहता?
जी।
तो अमेरिका जो है वो हर जगह है सर। हमारी तो हमारे पास तो हमारे पुराने ग्रंथ कहते हैं कि अपना इंटरेस्ट ही सभी देखते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस में, तो वही हाल अमेरिका का है। और अमेरिका की देखिए एक मैं स्टडी रिपोर्ट देख रहा था, उनकी स्टेट डिपार्टमेंट की स्टडी रिपोर्ट है, जो ये कहती है कि उनको आ, उस इलाके में प्रेजेंस अगर नहीं होगा तो चीन का दबदबा बढ़ता जाएगा और उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, इंक्लूडिंग इंडो पैसिफिक। और मुझको लगता है कहीं ना कहीं अमेरिका वहां पर अपनी प्रेजेंस रख करके इंडिया को भी थोड़ा प्रेशर में लाना चाहेगा,
जी।
क्योंकि अदरवाइज तो जैसे मैंने कहा साथ में लेके चलना चाहिए।
जी।
दूसरी इंपॉर्टेंस देखिए इसकी, चीन की, चीन इसके लिए कितना, चीन के लिए वास्तव में बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि दो चीज़ें हैं देखिए, एक तो ट्रेड मैक्सिमम जा रहा है वहाँ से, चीन का भी मैक्सिमम उधर से है, चीन की और कोई प्रेजेंस नहीं है Indian Ocean में, इंडो पैसिफिक में तो अलग है, इधर नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इधर वो चाहेगा कि किसी न किसी तरीके से उसको मिले। और वो देखिए बहुत सालों से बांग्लादेश को और किसी न किसी तरीके से अपनी तरफ खींच रहा है। और ताजुब की बात मतलब यही है कि बांग्लादेश को जन्म तो भारत ने दिया, भारत की वजह से हुआ, लेकिन आज़ादी के बाद बांग्लादेश धीरे धीरे चीन की तरफ खींचता गया।
जी। जी।
तो ये भी एक विडंबना है, लेकिन अब ये विडंबना तो विडंबना नहीं रह गई, हकीकत बन गई है। तो ये भी एक है। और चीन ने तकरीबन 25 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया हुआ है बांग्लादेश में।
जी।
सड़कें बना रहा है, उनके ब्रिजेज बना रहा है, पद्मा ब्रिज का आप देखते ही होंगे कि वो बना रहा है, उनके रेलवेज में उनकी मदद कर रहा है वहाँ पर। तो ये तो उसका इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी चीज़ों में है। अभी जो है कम से कम वहाँ पर कुछ चीन की कंपनियां हैं जो 20 बिलियन डॉलर लेके खड़ी हैं इन्वेस्ट करने के लिए।
जी।
अभी तक तो Sheikh Hasina, आपको पता है कि वो वहाँ से जब तख्ता पलट हुआ उससे पहले गई थी, दो महीने एक महीने पहले ही गई थी चीन में, और वहाँ से उन्होंने काफ़ी कुछ चीज़ें उन्होंने एग्रीमेंट्स किए थे।
जी। जी।
अब ये सरकार कैसे करती है, और मुझे लगता है कि चीन का दबाव या अमेरिका का दबाव जिसका भारी होता है उसी का चलेगा, लेकिन ऑलरेडी प्रेजेंस है वो तो नकारा जा नहीं सकता।
और यहीं कोक्स बाजार के पास देखिए उन्होंने एक नेवल, इनके लिए एक बेस भी बनाया है, नेवल बेस चीन ने, जिसमें चीन ने उनको दो पनडुब्बियाँ भी दी हैं, हालांकि पुरानी हैं बट उनको दी हैं वहाँ पर।
जी।
चीन मिलिट्री जो हार्डवेयर या वो कहिए सामान करीब 60 से पैंसठ परसेंट बांग्लादेश का चीन से आ रहा आया है। वो अलग की बात है क्वालिटी कैसी है क्या है, नेचुरली वो अलग आएगा क्योंकि क्वालिटी अच्छी नहीं है, बट उनसे आता रहा है। तो चीन चीन ने उनको ट्रेनिंग में भी मदद दी है और अभी हाल में देखिए दो महीने पहले उनके साथ एक्सरसाइजेज भी की हैं।
जी।
तो यहाँ तक जो प्रेजेंस है चीन का, और उसने जो है 2021 में आई थिंक उनको छः सात एयरक्राफ्ट, फाइटर एयरक्राफ्ट दिए थे, एफ सेवन, जिसने वो पाकिस्तान को दिया हुआ है।
जी। जी।
और उसी हिसाब से दो हज़ार तेईस में भी उसने, जैसे मैंने कहा, दो सबमरीन दी हैं। तो अभी जो है बांग्लादेश पाकिस्तान के बाद चीन का सबसे ज़्यादा मिलिट्री सप्लायर है। सबसे ज़्यादा तो चीन मिलिट्री सप्लायर पाकिस्तान को दे रहा है, उसके बाद बांग्लादेश को दिया है। और चीन जो है, चीन का इंटरेस्ट था एक सराडिया आयरलैंड है, वो भी इससे छोटा है जो हम बात कर रहे हैं सेंट मार्टिन से, बट वहाँ चीन चाहता था एक बेस, नेवल बेस बनाना, जो कि काफ़ी आगे तक जा रहा था, बट Sheikh Hasina ने, इनकी सरकार ने दस साल से थी तो इन्होंने मना कर दिया, रुक गया।
जी।
लेकिन कहीं ये बीएनपी या दूसरी सरकार आए वो आगे बढ़ाएंगे तो एक और वो मुश्किल वाली चीज़ आ रही है।
हाँ, जी।
तो ये जो एक चीज़ है, इन वजह से इस सेंट मार्टिन का इम्पोर्टेंस था और अब और ज़्यादा बढ़ गया है।
जी।
जैसे मैंने कहा तीनों का इंटरेस्ट है, अमेरिका का, चीन का और हमारा तो आ, हमेशा रहा ही है।
है ही। जी।
अब इफ़ेक्ट क्या होगा, देखिए चीन वहाँ आ जाता है बांग्लादेश में, सेंट मार्टिन में आ जाए या अमेरिका आ जाए। अमेरिका क्यों डोमिनेट करना चाहता है, क्या इंडिया को डोमिनेट करना चाहता है या इंडिया की डोमिनेंस कम करना चाहता है उस इलाके में?
जी।
अगर इंडिया को साथ लेके नहीं चल रहा है तो, अगर तख्ता पलट अमेरिका ने कराया है जैसा कहा जा रहा है, तो फिर ये भी कारण हो सकता है।
जी। जी।
लेकिन सबसे बड़ी चीज जो हमारे लिए है, भारत के लिए है, हमारे नॉर्थ ईस्ट की है।
जी।
पहले भी हम कह चुके हैं जो हमारा सिलीगुड़ी कॉरिडोर है, चिकन नेक इलाका, लेकिन हमारा नॉर्थ ईस्ट और अनस्टेबल हो जाएगा।
जी।
मैं आपको एक और चीज़ याद दिलाना चाहूँगा कि देखिए कुछ साल, कुछ समय पहले ही Sheikh Hasina ने एक और चीज़ बोली थी, शायद मुझे याद है इस साल के शुरू में या पिछले साल में, कि बाहरी शक्तियां बांग्लादेश को बांटना चाहती हैं रिलीजियस ग्राउंड पर।
जी।
अब थोड़ी सी इसमें आ, सोचने वाली बात है कि बांग्लादेश को और कितना बांटेंगे ये।
उनका ये कहना था, अब तो उन्होंने शायद खुले में बोला, हालांकि उनके बेटे ने कहा था कि उन्होंने ऐसा कोई स्टेटमेंट दिया नहीं है, कि अमेरिका का ही वो था कि वो म्यांमार का कुछ इलाका जो रोहिंग्या या बाकी जो वहाँ कुकीज़ और ये सब वहाँ भी हैं, कुछ इनका इलाका, और उन्होंने दबे जुबान में जो नहीं बोला या हिंट कर रही थी कि भारत का नॉर्थ ईस्ट का कुछ इलाका जो ये कुकीज़ और हमारे बाकी जो वहाँ पर हैं इंसर्जेंट जो कि वहाँ से मदद ले रहे हैं या म्यांमार बाकी जगह बेस बनाए हैं वहाँ, वो उनका हिंट था।
जी।
मैं नहीं कह रहा हूँ कि आ, उन्होंने सीधा कहा, लेकिन एक था उसमें।
जी।
और लेकिन एक स्टेटमेंट उनका बिल्कुल कहना था कि बांग्लादेश को डिवाइड करके एक और देश बनाया जा रहा है ईस्ट तिमोर की तरह।
जी।
ये उनका स्टेटमेंट था। और ईस्ट तिमोर में आपको पता है क्या हुआ था। तो हमें नॉर्थ ईस्ट में खास करके बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत रहेगी, क्योंकि अगर इस तरह की अनस्टेबल सरकार रही वहाँ,
जी।
चीन का या अमेरिका किसी का हो वहाँ पर प्रेशर पड़े, और अभी जिस तरह का माहौल है इस माहौल में अगर जो ये शक्तियां हैं, अब आपने देखा एक जमात इस्लामी का भी उन्होंने मिनिस्टर बना लिया है और मैक्सिमम जो इसमें लोग हैं इंक्लूडिंग मोहम्मद यूनुस, ये इंडिया के अगेंस्ट बोलते रहे हैं, ये भी क्लियर है तो इसके बाद अगर और और तो और अलकायदा ने welcome किया है ये जो इनके तख्ता पलट हुआ है
जी। जी। जी।
तो अगर अलकायदा और मैं भी कहूँगा एस भी, अगर ये लोग की प्रेजेंस होगी तो आप समझ लिए कि हमारे लिए, हमारे नॉर्थ ईस्ट के लिए खास करके कितना बड़ा इसके ऊपर खतरा मंडराएगा और हमें संभल के रखना रहना पड़ेगा। संभल के रहना ही नहीं, हमें, मैं कहूँगा कि हमें एक मजबूत इंतजाम करना पड़ेगा कि कोई आंख न दिखाए वहाँ नॉर्थ ईस्ट में।
जी। जी।
तो ये जो आप बात कर रहे थे इम्पोर्टेंस की, आ, मेरे हिसाब से आ, अब हमें करना क्या चाहिए, जो मैंने कहा एक मजबूती हमें दिखानी पड़ेगी। पहली चीज़ तो है जो भी सरकार बने, स्टेबल सरकार, अभी तो पता नहीं बांग्लादेश में बनेगी कि नहीं, क्योंकि बीएनपी और स्टूडेंट्स कह रहे थे कि तीन महीने बाद चुनाव होना चाहिए क्योंकि अब स्टूडेंट्स भी लग रहा है वो आने चाहते हैं पॉलिटिक्स में, गवर्नमेंट चलाने में।
जी। जी।
और जो बाकी इनकी पार्टीज थी, ये तो इनको तो इन्होंने बाहर ही कर दिया। लेकिन देखिए मोहम्मद यूनुस और उनके पीछे कौन है, आर्मी है। आज तक पाकिस्तान या बांग्लादेश की हिस्ट्री ले लीजिए, जब जब आर्मी आई है कभी इलेक्शंस जितनी जल्दी हुए नहीं हैं।
जी।
और मोहम्मद यूनुस का देखिए कल स्टेटमेंट भी आ गया कि जब तक सिचुएशन नॉर्मल नहीं होता तब तक इलेक्शंस नहीं होंगे।
जी।
तो ये चीज़ हमको देख के चलनी पड़ेगी कि बैक में कौन है, आर्मी है या दूसरी शक्तियां हैं या आ, अमेरिका है।
जी।
अगर जो भी है उसके साथ हमें मिलके तो चलना ही पड़ेगा, अपने इंटरेस्ट को साथ में लेके। और हमें अगर अमेरिका है तो अमेरिका को भी इंगेज करना पड़ेगा।
कि भाई हम भी हैं यहाँ पर, हमारा भी इसमें इंटरेस्ट आ रहा है।
जी।
तो उनके साथ बात करके, और ये कि अगर इंडो पैसिफिक में हम भारत साथ दे रहा है अमेरिका का, तो यहाँ भी हम दे सकते हैं।
जी।
अमेरिका को जो चाहिए, जिस तरह से मदद चाहिए उनको, वो हम कर सकते हैं, या वो हमारी मदद करें, दोनों चीज़ें हैं, ऑप्शंस हैं, क्योंकि वो भी चीन को नहीं चाहते, हम भी नहीं चाहते कि उसका प्रभाव वहाँ पड़े।
जी। जी।
लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है कि बांग्लादेश के ऊपर नज़र रखना और ये इंश्योर करना कि भारत विरोधी गतिविधियां जो कि बहुत बढ़ सकती हैं वहाँ से, वो नहीं, ऐसा नहीं हो।
जी, बिल्कुल सर।
और एक चीज़ और मैं ऐड करूंगा इसमें, देखिए कि हमारे देश में भी कुछ शक्तियां हैं।
जी।
एक आध तो आपने देखा कुछ लोगों ने बोला भी कि हाँ भी आ, ऐसे हाँ, अब इन लोगों को भी हमें नज़र रखनी पड़ेगी और इंश्योर करना पड़ेगा कि ऐसी देश विरोधी बातें कर रहे हैं, कहीं ये बातें इनकी गतिविधियों में शामिल मत हो जाए।
हालात हो जाएंगे। जी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।